हेलो एवरीवन, उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक होंगे। काफ़ी दिनों से कमेंट आ रहे थे कि एक बार REET LEVEL-2 की CUTOFF बता दो SCIENCE सब्जेक्ट की, तो मैं इसलिए अवॉइड कर रही थी वीडियो बनाना क्योंकि देखो ये लास्ट महीना चल रहा है, मैंने आपको पहले भी बताया था, और इस टाइम पे CUTOFF बता के बच्चे ऐसा ना हो जाए कि डीमोटिवेट हो जाए, ठीक है। जो बहुत दिनों से हिम्मत बांधे हुए हैं वो कहीं डीमोटिवेट नहीं हो जाए, बट फिर भी जो जो CUTOFF जाने में इंटरेस्टेड है एक बार उनके लिए मैं ये वीडियो बना रही हूँ। तो आपको मैं पहले एक बात बता देती हूँ, यहाँ पे मैं आपको पेन और पेपर से लेके पूरा विश्लेषण करके वैसे नहीं बताऊँगी, उसमें काफ़ी टाइम लग जाएगा, लगभग तीस मिनट का टाइम लगेगा और वीडियो भी काफ़ी लंबा हो जाएगा, ठीक है। तो मैं आपको जो मुझे लगता है, जो मेरा अनुभव है, मुझे लगता है कि CUTOFF कितनी जाएगी तो वो मैं आपको बता देती हूँ। प्लीज़ मैं आपसे फिर कह रही हूँ, अगर आपके इस CUTOFF से एक या दो नंबर कम हो तो कोई दिक्कत नहीं है, उतनी नीचे भी आ सकती है CUTOFF, बट प्लीज़ हताश ना हो, निराश ना हो। जो लोग जानना चाहते हैं उनके लिए सिर्फ ये वीडियो है, ठीक है। तो CUTOFF की हम बात करते हैं, मैं आपको वर्बली बोल के बता देती हूँ क्योंकि पेन पेपर पे बहुत ज़्यादा टाइम जाएगा, आप खुद भी जानते हो। तो जनरल की मेरे को ऐसा लगता है कि देखो, आपको जनरल ओबीसी सब बात की बात है, आपको पहले मैं एक बात बताती हूँ कि CUTOFF कितने नंबर बढ़ेगी, दो गुना से एक गुना के बीच में कितना डिफरेंस रहेगा। आपको मैं बताऊँ, जिस भी बंदे के सात और आठ ये दो अंक है ना, मतलब सात नंबर या आठ नंबर ज़्यादा है ना दो गुना के CUTOFF से, वो अपने आप को सेफ समझे, चाहे से वो कोई सी भी कैटेगरी में हो, ठीक है। अब कुछ लोग कहेंगे कि REET LEVEL-1 में तो ज़्यादा आएगा अंतर, ऑब्वियसली REET LEVEL-1 में अंतर ज़्यादा आएगा क्योंकि उधर सीटें बहुत ज़्यादा है, उनकी दूसरी बार वैकेंसी हो रही है और REET LEVEL-2 का ये फर्स्ट टाइम है, ठीक है, पाँच साल में। तो REET LEVEL-1 से अपने आप को कंपेयर हमको बिल्कुल भी नहीं करना है, उनकी CUTOFF जितनी ज़्यादा बढ़ेगी ना उतनी REET LEVEL-2 की कभी भी नहीं बढ़ेगी दो गुना से एक गुना में, ठीक है। और इस बार नेगेटिव मार्किंग है तो पॉइंट्स में भी CUTOFF जाएगी, बट मैं आपको पॉइंट्स में नहीं बताऊँगी, मैं आपको एग्जैक्ट नंबर बता दूँगी, आप उसके बीच में समझ जाना, ठीक है। सबसे पहले हम बात करते हैं जनरल की CUTOFF की। जनरल की SCIENCE की CUTOFF मुझे ऐसा लगता है कि एक सौ पचानवे से एक सौ छियानवे इसके बीच में रहेगी और ये लास्ट है, इससे एक पॉइंट भी ज़्यादा नहीं जाएगी, ये तो पक्का है, ठीक है। एक सौ पचानवे से एक सौ छियानवे, एक सौ पचानवे भी जा सकती है, एक सौ छियानवे भी जा सकती है, इन दोनों के बीच पॉइंट्स में भी रह सकती है, बट एक सौ छियानवे से ज़्यादा नहीं जाएगी, ठीक है। फिर मैं कह रही हूँ जिसके एक सौ चौरानवे है वो डिमोटिवेट ना हो, हो सकता है उतनी भी चली जाए, ठीक है। उसके बाद हम बात करते हैं ओबीसी की। ओबीसी की मुझे ऐसा लगता है कि एक सौ नब्बे, मतलब एक one eighty nine, one ninety, ठीक है, एक सौ नब्बे मैक्सिमम है, इससे ज़्यादा नहीं जाएगी। उसके बाद आता है नंबर ई डब्ल्यू एस का। ई डब्ल्यू एस का मुझे ऐसा लगता है कि एक सौ चौरासी is a final CUTOFF, इससे ऊपर नहीं जाएगी, एक सौ चौरासी से एक सौ पचासी, बट एक सौ चौरासी मुझे ऐसा लगता है कि ई डब्ल्यू एस की CUTOFF रहेगी। एम बी सी की एक सौ सतहत्तर, एक सौ छिहत्तर से एक सौ सतहत्तर आप मान सकते हो, ठीक है। एक सौ पचहत्तर जिसके वो निराश ना हो, बट मुझे ऐसा लगता है कि एक सौ छिहत्तर से एक सौ सतहत्तर एम बी सी की जाएगी। और एम बी सी का मैं आपको एक और चीज़ बता देती हूँ, जब एम बी सी की दो गुना की CUTOFF आई थी REET LEVEL-2 SCIENCE की, तब उसमें मेल और फीमेल की जो CUTOFF है उसमें डिफरेंस था, फीमेल की CUTOFF मेल से कम थी। तो फाइनल CUTOFF में भी ऐसा देखा जा सकता है, देखा जा सकता है कि एम बी सी में तो कन्फर्म देखा जाएगा, बाकी और कैटेगरीज में भी देखा जा सकता है, ठीक है। हालाँकि जो दो गुना का आया था उसमें तो सिर्फ एम बी सी में ही मेल फीमेल की CUTOFF में अंतर था, बाकी किसी में नहीं था, ठीक है।
एससी की हम यहाँ पे नेक्स्ट बात करेंगे तो एससी की मुझे ऐसा लगता है कि 165 से 166 is the final cut off, इससे ज़्यादा नहीं जाएगी। एससी की यह है कि 166 मुझे लगता है, बट एक सौ पैंसठ से एक सौ छाछठ के बीच में भी जा सकती है, ठीक है। एसटी की बात करते हैं तो एसटी का मुझे ऐसा लगता है कि 155 से 156 के बीच में पॉइंट्स में आप 155 लो, 156 लो या फिर इनके बीच में पॉइंट्स में, बट पॉइंट्स का आंकड़ा मैं आपको एग्जैक्टली बता नहीं सकती हूँ। और बट ये है कि 155 से 156 के बीच बीच में जो है वो अपने आप को पूरी तरीके से सेफ समझे, ठीक है। अब जो ये कमेंट करके पूछ रहे थे कि क्या मेल फीमेल की डिफरेंट CUTOFF में अंतर रहेगा फाइनल CUTOFF में, देखो ऐसा है कि हर कैटेगरी में तो नहीं, बट कुछ कैटेगरी में दो गुना की CUTOFF और एक गुना की CUTOFF जो है उसमें मेल फीमेल की CUTOFF में अंतर रह सकता है। जैसे जब दो गुना की CUTOFF आई थी तो सिर्फ फीमेल की CUTOFF एमबीसी में कम गई थी, बाकी सब कैटेगरी में सेम सेम थी। तो जो फाइनल CUTOFF आएगी तो उसमें कुछ कैटेगरी में जैसे कि एससी एसटी इनमें और एमबीसी इनमें तो अंतर देखा जा सकता है, बट मुझे नहीं लगता कि जनरल वगैरह में देखा जाएगा क्योंकि उसका फॉर्मूला अलग चलता है। जो वो तीस परसेंट आरक्षण है उसका फॉर्मूला थोड़ा अलग चलता है, तो चांस है कि जा भी सकती है, बट ये है कि सारी कैटेगरीज में नहीं जाएगी, कुछ ही कैटेगरीज में जाएगी। और मैं आपको फिर एक बार बताना चाहूँगी कि प्लीज़ जिसके भी मैंने जो CUTOFF बताई है उससे अगर एक दो नंबर भी कम है या फिर कुछ पॉइंट्स कम है तो बिल्कुल निराश ना हो। ए, मैंने जो CUTOFF बताई उससे एक नंबर कम जाने की भी संभावना है, बट ये मैं ज़रूर कह सकती हूँ कि जो मतलब हाईएस्ट मैंने CUTOFF बताई है उससे तो ज़्यादा एक नंबर में नहीं जाएगी, कुछ एक आध कैटेगरी में जा सकती है, बाकी नहीं जाएगी, ठीक है। तो जिस जिसका भी इसके बीच में स्कोर आ रहा है वो अपने आप को पूरी तरह सेफ समझे और अब किसी और काम में लग जाएं, ठीक है। आपका जो जीवन में आगे लक्ष्य आप उसको पाने के लिए कोशिश करो। अब CUTOFF CUTOFF के बारे में ज़्यादा मत सोचो क्योंकि वैसे भी एक महीने के अंदर अंदर रिजल्ट आ ही जाएगा। लेवल वन का पहले आ जाएगा, आप सबको पता है, और लेवल वन का लेवल वन का रिजल्ट आने के दस से पंद्रह दिन के बाद में REET LEVEL-2 का भी रिजल्ट आ जाएगा। तो जो लोग बहुत दिनों से कमेंट कर रहे थे CUTOFF जानने के लिए, उनके लिए ये सिर्फ वीडियो बनाया गया था। और मैं लास्ट में आपको फिर एक कहूँगी वीडियो एंड करने से पहले, प्लीज़ इस CUTOFF को देख के निराश नहीं होना है। हमको हमारी आगे की तैयारी में जुड़ना है, चाहे वो जूनियर अकाउंटेंट हो, चाहे वो अगर आपने वो एग्ज़ाम दिया, एग्ज़ाम क्लियर कर लिया है तो आप जूनियर अकाउंटेंट की कर सकते हो, वरना फिर फर्स्ट ग्रेड है ही सही, संस्कृत डिपार्टमेंट की भी आ रही है, एक ई एम आर एस का भी है। तो ये सारी वैकेंसीज़ है। बाकी ये है कि प्लीज़ मेरी CUTOFF देख के आप बिल्कुल भी निराश मत होइएगा। मुझे जो लगा वो मैंने बता दी, बस। Thank you so much.